उन स्टूडेंट के लिए, उन बच्चों के लिए, मासूमों के लिए ये वीडियो पूरी तरीके से डेडिकेटेड है और मैं डेडिकेशन के साथ इस बात को बताने वाला हूं आप लोगों को कि जो स्टूडेंट टेंथ ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं, तो एज ए एल्डर ब्रदर के तरह हम आपको आज ऐसा गाइडलाइन प्रोवाइड करेंगे जिसके बाद आपको डिसीजन मेकिंग जो है, how to take decisions, okay, कि आपको क्या करना चाहिए। बहुत सारा कंफ्यूजन होता है जब after twelfth, okay, lots of confusions in our mind, बहुत सारे कंफ्यूजन्स होते हैं, हम क्या करें नहीं करें। तो आज इस वीडियो के माध्यम से जो है आपकी पूरी वो जो है कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, क्योंकि Asar Education का जैसा कि आप सबको पता है हमेशा से ये होता है कि not only to promote the free education but to value the education systems. So how to value the education systems, जब हम कहते हैं कि नैतिकता की जिम्मेदारी, तो नैतिकता के देखो बहुत सारे जब आप रहते हो जहाँ पे, एक बात जान लेना है कि जिस कम्युनिटी में रहते हो उससे बाहर निकलो, जिस जगह पे आप रहते हो वहां से ज्यादा ऊपर उठो, आगे बढ़ो। यही मेन जो है होता है कि डेवलपमेंट और सक्सेस का जो है रेट तय करता है, क्योंकि आप हमेशा देखोगे कि जिस कम्युनिटी में आप से बिलोंग करते हो, जिस कम्युनिटी में, उस कम्युनिटी से आप कोई भी एक्सपेक्टेशंस मत रखना, क्योंकि वो कम्युनिटी जो होते हैं वो हमेशा ये जो स्ट्रक्चर्स है ना, जब आप वेस्टर्न स्ट्रक्चर देखते हो और जब आप इंडियन स्ट्रक्चर देखते हो तो आपको वाकई पता चलता है कि इसमें डिफरेंस क्या है, लॉट्स ऑफ ह्यूज डिफरेंस है। So friends, as you are teenagers, हम समझते हैं कि बहुत सारे व्यूअर्स जो है हमारे, बहुत सारे व्यूअर्स जो है वो ऐसे व्यूअर्स हैं जो मतलब हमारे, आप लोगों को जैसा कि पता है कि एक जो है मेरा टेक्नोलॉजी का भी चैनल है और टेक्नोलॉजी के चैनल पे मैं लिंक शेयर करूंगा आप लोगों के साथ कभी, उस पर हम बात करेंगे कि आईओटी जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है उस पर भी मैं जो है लेक्चर अटेंड करता हूँ। ओके, लॉट्स ऑफ जो वेल परफॉर्म्ड जो है प्लेटफॉर्म है उस पर भी मैंने एजुकेट किया है लोगों को, इस चीज़ के लिए मोटिवेट किया है। और हमारा अपना भी जो सेल्फ एक्सपीरियंस है लाइफ का, सो I also जो है फॉर्चुनेटली जो है हमें पूरे इंडिया में रैंक जो है सिक्योर किया है, लगभग हंड्रेड, टॉप हंड्रेड में मैं खुद भी आया हूँ। सो एज अ बेटर जो है कंसल्टेंट की तरह से आपको हम जो आज एक गाइडलाइन प्रोवाइड करेंगे, उसके बाद आपको ये बात कंफ्यूजन दूर हो जाएगा कि आपको डिसीजन क्या लेना है। देखो लॉट्स ऑफ जो वैल्यू है, सिस्टम्स है, हमारे एजुकेशन सिस्टम्स को समझने की ज़रूरत है। हम जब कहते हैं कि एक इंजीनियरिंग और एक मेडिकल होता है, लेकिन इंजीनियरिंग और मेडिकल में एक डिफरेंस है। सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि जो एलिजिबल बनाना, एक क्या होता है एलिजिबिलिटी देता है और एक क्या होता है कि आपको जो है कैपेबल बनाता है। सो इस दोनों के डिफरेंस है। यदि इंजीनियरिंग जो है आपको एलिजिबल बनाता है, ठीक है, इंजीनियर बहुत अच्छे आप तब बनेंगे यदि आप बहुत अच्छे इंजीनियर बनेंगे। बट क्या है कि डॉक्टर जो है वो कैपेबिलिटी देती है। आप डॉक्टर कैसे भी बन जाओ, कहीं पर भी जाके बैठ जाओ, तो आपको देखोगे आपके जो है लाइफ में बदलाव आने लगेगा। लेकिन इंजीनियरिंग एक अलग फील्ड है। Engineering means day to day आपको जो है प्रूव करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप जो है पेशेंट या बीमारों के साथ नहीं खेलते हैं, यहाँ पे आपको मशीन के साथ खेलना पड़ता है। आपको यहाँ पर जो है अपने नॉलेज को प्रूव करना पड़ता है। सो डे टू डे यदि चैलेंजेस आपको, क्योंकि आज जिस टॉपिक को मैं डिस्कशन करूंगा और बताऊंगा उसके बाद शायद जो है आप लोगों के यदि ये हजारों सालों तक जो है तो नहीं हम कहेंगे, लेकिन यदि 10, 15, 20 साल तक भी लोग इस वीडियो को देखेंगे तो ग्रेजुअली जो है मोटिवेट होंगे। क्योंकि आज मैं बेसिक से बेसिक और जो है मोर इन डिटेल में जो है कि एज ए कंसल्टेंट जो है आपको एजुकेटर कंसल्टेंट आपको जो है कंसल्ट कर रहा हूँ। सो बेसिकली देखो इंजीनियरिंग क्या है, decision, how to take decision is the too much important. जब हम I S U P S C के एग्जाम को पढ़ते हैं, उसके सिलेबस देखते हैं, उसके एजुकेट तैयारी करते हैं और जब पेपर देते हैं, हमेशा हमको ये सिखाया जाता है कि आप चैलेंज को कैसे हैंडल करते हो। So how to handle the situations basically, so that is the main point. आप हैंडल किस तरीके से कर सकते हो, यही मेन पॉइंट होता है। लेकिन हैंडल करने के पीछे कुछ तो लॉजिक होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम ये कह देंगे कि इसके पीछे हमें मन होता है इसलिए ले लेते हैं, नहीं, इसके पीछे कुछ लॉजिक है, रीजनिंग है, उस चीज को आप समझो। देखो इंजीनियरिंग जो होता है डे टू डे में यदि चैलेंज लेना चाहते हो, यदि कुछ प्रूव करना चाहते हो, प्रूव करने वाले स्टूडेंट हो आप, आपको लगता है कि हमें कुछ ऐसा बना देना है जो आज तक किसी ने नहीं बनाया, तब फिर आपके लिए इंजीनियरिंग इंपॉर्टेंट है और इंजीनियरिंग हो जाता है। क्यों? क्योंकि इंजीनियरिंग में जो है हमें डे टू डे प्रूव करना पड़ता है कि हम बेहतर है।
जबकि मेडिकल में या मेडिकल में भी बहुत सारे फील्ड है, ठीक है, लेकिन मेडिकल में यदि हम एमबीबीएस की बात करते हैं तो एमबीबीएस का जो फील्ड है उसमें हमें प्रूव नहीं करना पड़ता है। इवन कि आदमी डेथ कर जाता है, मर जाता है, फिर भी हमें ये नहीं देखना पड़ता है कि वो आदमी ऐसा होता है कि आदमी जो है अपने आप को जो है, जब हम कहते हैं डॉक्टर को क्या गॉड, सो गॉड जब कहते हैं तो वो गॉड के तरह से जो है अपने आप में कभी भी यदि आपको है कि हाँ मतलब एक बैठकर जो है आराम से जीवन चले, आराम से कोई ठीक ठाक रहे, सब कुछ आता रहे और लोग हमको खूब जो है चाबसी दे, हमें जो है लोग जो है अच्छी बातें करें हमसे, तो अनफॉर्चुनेटली जो है आपको जो है यस फिर आपके लिए जो है मेडिकल लाइन है। लेकिन यदि आप चैलेंजियस हो, आप चैलेंज को एक्सेप्ट करना चाहते हो और लाइफ में कुछ ट्रेवलिंग करना चाहते हो, कुछ एडवेंचर करना चाहते हो, तो आपके लिए फिर इंजीनियरिंग है। दूसरा बात क्या, दूसरा पॉइंट मैंने क्या कहा कि इंजीनियरिंग जो है एलिजिबल बनाता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा एलिजिबिलिटी यदि कोई एक चीज़ देता है तो वो है इंजीनियरिंग। यानी कि इंजीनियरिंग कर लो फिर आप एलिजिबल हो जाओगे। किस चीज़ के लिए? हजारों ऐसे चीज़ हैं, हजारों ऐसे चीज़ हैं जिसके लिए आप एलिजिबल हो जाते हो, आप उसके बाद आगे बढ़ सकते हो। सो, यदि लाइफ को विदाउट बिना रोके हुए जो है आपको एलिजिबल होना है तो एलिजिबिलिटी के लिए सबसे अच्छी पॉइंट है कि आप इंजीनियरिंग साइड जा सकते हो। लेकिन यदि आपको लाइफ में जो है बिना चैलेंज लिए बैठकर कुछ ऐसे, फिर आपको आगे चल के हो सकता है कि इस लाइन में इंटरेस्ट ना भी बचे, ठीक है, क्योंकि क्या होता है कि बहुत सारे जो हैं वो ट्रेड होते हैं, मेडिकल में भी होते हैं, इंजीनियरिंग में भी होते हैं। अब क्या है कि हम ट्रेड पे भी आएंगे, लेकिन पहले जो है मेडिकल और इंजीनियरिंग के बीच में हम डिफरेंस देख लेते हैं। और यही डिफरेंस सबसे बड़ा डिफरेंस है कि ये इंजीनियरिंग जो है चैलेंजियस होता है, हमें डे टू डे प्रूव करना पड़ता है कि हम किस तरीके से परफॉर्म करते हैं और इसमें हमें परफॉर्म करना भी पड़ता है। लेकिन जब हम बात करते हैं मेडिकल में तो हमें डे टू डे प्रूव नहीं करना पड़ता है। और सेकंड पॉइंट ये है कि हमें डे टू डे प्रूव नहीं करने के साथ ही जो है एक अच्छी जो है आराम की ज़िंदगी मिल जाता है, और ये है मेडिकल, ठीक है। लेकिन मेडिकल में भी जो है बहुत सारी चीज़ हैं, लाइक द फार्मेसी है, Like the radiographer and completely जो है जो आपको देखते हैं, अल्ट्रासाउंड करते हैं, एक्सरे करते हैं, तो वो सब भी एक तरीके से जो है मेडिकल में ही आता है। मेडिकल में ही आपको homeopath, okay, Ayurveda, okay, MBBS, तो ये सब भी है, बीडीएस, ओके, तो ये सब चीज़ें। लेकिन अब जब आप देखते हो तो सबसे अच्छा तो आपको पता है कि एमबीबीएस है, लेकिन इसमें भी यदि आप एमबीबीएस नहीं भी कर पाते हो सो रेस्ट ऑप्शन तो बचते हैं, लेकिन फिर आपकी एलिजिबिलिटी उतनी नहीं रह जाती है जितनी आपको इंजीनियरिंग में। और दूसरा पॉइंट ये मैं बता देना चाहता हूँ कि जो एजुकेशन है, जो सिस्टम्स है, हमारे यहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम है वो कम्प्लीटली डिफरेंट एजुकेशन सिस्टम्स है। यहाँ पर क्या है कि मतलब ज्ञान देने में कभी भी लोग जो है कमी नहीं करता। सो, यहाँ पे यही मेन बात है कि जब आप इवन कि आप कोई भी मेडिकल ट्रेड लिए हो तो आपको पढ़ाई उतना ही करना पड़ता है जितना एमबीबीएस में करना पड़ता है। तो ये नहीं सोचो कि एमबीबीएस में पढ़ाई बहुत ज़्यादा करना पड़ता है जबकि दूसरे ट्रेड जब लेते हैं तो पढ़ाई नहीं करना पड़-, पड़ता है, ऐसा कभी नहीं। यदि हम ये कहें इसी जगह पे कि आप जो है वो कंप्यूटर साइंस इंजीनियर हो या इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशंस हो या मैकेनिकल हो, कौन से हो, तो पढ़ाई सब में बराबर करना पड़ता है। तो ऐसा ये नहीं है कि यदि हम डॉक्टर मतलब इनकेस क्योंकि लिमिटेड सीट है तो डॉक्टर नहीं बन पाते हैं, तो भी यदि कोई भी ट्रेड लेते हैं मेडिकल लाइन में तो पढ़ाई हमें उतना ही करना पड़ता है और लगभग लगभग वही करना पड़ता है। बस यही डिफरेंस हो जाता है कि किसी को जो है लिमिटेड सीट है, किसी को मिल गया और किसी को नहीं मिला। ठीक है, बहुत सारे चीज़ होते हैं, फैक्टर होते हैं जो अफेक्ट करते हैं जो है आपके सीट कैसे मिलते हैं। तो पॉइंट आपको समझ में आया होगा I hope कि इंजीनियरिंग और मेडिकल में से कौन। अब बात करते हैं, देखो इंजीनियरिंग और मेडिकल के बाद जो है जब मेडिकल लेते हो आप, इंजीनियरिंग लेते हो, पहले इंजीनियरिंग के ट्रेड पे बात करते हैं कि इंजीनियरिंग यदि लेते हो तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि एलिजिबल हो जाओगे। और क्या है कि डे टू डे में चैलेंज जो है एक्सेप्ट करने में मज़ा भी आता है, क्योंकि बहुत सारे टाइम के साथ हमारा इंटरेस्ट भी बदलता रहता है। और बता दें कि इतने डिटेल में हमें पता ही नहीं होता है, जब हम टेंथ और ट्वेल्थ कर रहे होते हैं तो ये सब डिटेल बात हमें पता नहीं होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि हम हमेशा ऐसा डिसीजन लेते हैं जिसको हम खुद भी नहीं समझते रहते हैं कि हम कौन से डिसीजन लिए या आगे हमें खुद भी जो है इंटरेस्ट इस फील्ड में रहेगा या नहीं। ठीक है, एज जो है बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो खुद भी जो है उस लाइन में उन्हें इंटरेस्ट नहीं बचता है, ऐसा देखा जाता है, क्योंकि वो लाइफ में कुछ और भी चैलेंज लेना पसंद करते हैं। और जब एजुकेशन की, जब हम इस तरीके की एजुकेशन की बात करते हैं, इंजीनियरिंग, मेडिकल, इन सब चीज़ों के लिए, तो आपको समझना पड़ेगा कि पहले तो जो है आप इसका मतलब हो कि आप जो है एक बहुत ही अच्छे एजुकेशनल बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो और आप जो है बहुत ही एक इंस्पिरेशनल हो अपने लाइफ के लिए जो है ख्याली लोग हो जो अपने लाइफ के लिए कॉन्शियस हो, तभी इन सभी चीज़ों में लोग जाते हैं। वरना जो है वो अमूमन ऐसा हमारे भारत में देखा जाता है कि बहुत सारे यूथ जो है जिन जिनको सपोर्ट सिस्टम इतना अच्छा नहीं मिला, जिनके जो है फैमिली सपोर्ट इतना अच्छा नहीं मिला, तो वो जो है या तो कोई कंपटीशंस की तैयारी करके कहीं पे जॉब के लिए सेटलमेंट हो जाते हैं या ऐसे। लेकिन जब आप इंजीनियरिंग, मेडिकल इन सब चीज़ों में जा रहे हो, इसका मतलब है कि आप जो है थोड़ा सा तो अलग होगे और अलग इस बात से कि आप चैलेंज लोगे, एक्सेप्ट करोगे, उस चैलेंज को आपको डील करना है, आपको टैकल करना है, सभी तरीके से के सिचुएशंस को सॉल्व करनी है और लाइफ में कुछ ऐसा करना है जिसको आप खुद भी जो है एडमायर करो उस चीज़ों को आगे चल के। तो यही मेन पॉइंट हो जाता है कि जब हम इन सब चीज़ों के लिए सोचते हैं एजुकेशन और वैल्यू एजुकेशन की बात करते हैं, so value education and education too much important and complicated हो जाता है समझना। लेकिन गाइडलाइन बहुत सारे यूथ हैं, हमारे फेसबुक पेज है उसके अंदर में भी जो है काफ़ी सारे ऐसे मैसेज आते रहते हैं कि कुछ लोगों का ये समस्या रहता है कि जॉब दिला दो, जॉब जो है वो दिलाने की बात करते हैं, क्योंकि मेरा कई जो है चैनल पे आपको इंस्टाग्राम पे भी हूँ, फेसबुक पे भी हूँ, उस पे भी लगभग जो है पाँच हज़ार सात छः हज़ार जो है वो फॉलोअर्स है। तो बहुत सारे फॉलोअर्स जो है मैसेज करते हैं, जो यूथ है बेसिकली स्पेशली जो यूथ है वो मैसेज करते हैं कि कहीं पे जॉब दिला दो। लेकिन क्या है कि जॉब देखो, जॉब जो है क्रिएशंस जो है, आप ये समझ जाओ कि आपको करना क्या है। यदि आप करने लगोगे जॉब ऑटोमेटिक मिल जाती है, क्योंकि जॉब ना करना जो है वो भी एक तरीके का जॉब करना है कि आप क्या करना चाहते हो, ठीक है। और लाइफ बहुत शॉर्ट होता है, बहुत लंबा नहीं मिलता है टाइम आपको। यहाँ पे एक इनिंग खेलना है और उस इनिंग को डिसाइड करो कि तुम्हें क्या करना है जल्दी से। और जो मैंने अपने लाइफ से जो सीखा है और जो बड़े लोगों से मैंने सुना है और बड़े लोगों के जो मोटिवेशंस हमने जो लिया है, उनका हमेशा बड़े लोगों का यही कहना था कि लाइफ में गलती यदि करते हो तो जल्दी जल्दी करो, ताकि जो है एक न एक आपको जो है सही चीज़ मिल जाए, ठीक है। और यदि सही चीज़ को करते हो तो धीरे से करो, आराम से करो, टेंशन मत लो। और यदि गलत कर रहे हो, मतलब कुछ भी ऐसे डिसीजन ले रहे हो, गलत डिसीजन ले रहे हो, तो जल्दी जल्दी लो, ताकि आपको जो है टाइम कम से कम लगे और उस गलती से आप कुछ को सीखने को मिले। सो, यही लाइफ का फंडा है। इंजीनियरिंग, मेडिकल, ऐसे मासूम बच्चे जो पढ़ रहे हैं टेंथ और ट्वेल्थ में, उनके लिए ये इंस्पिरेशनल होगा। और पॉइंट ये आता है कि यदि आप इंजीनियरिंग में भी जाते हो तो इंजीनियरिंग में कौन से साइड सेलेक्ट करोगे? देखो सबसे अच्छा अभी है इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन, कंप्यूटर साइंस, ये सब ले सकते हो, बहुत अच्छा है। मैकेनिकल भी उतना ही अच्छा है। तो इसमें जाने के बाद आपको ऐसा जो है इंजीनियरिंग में कोई भी लोगे तो चलेगा ही चलेगा, ऐसा कोई इश्यूज नहीं है। इवन कि जब आप आईटी लेते हो तो देखो, लेकिन टाइम के साथ आप जो है वेल एस्टैब्लिश्ड हो जाओगे, बहुत अच्छा रहेगा। तो ये, लेकिन मेडिकल साइड में जाते हो तो फिर यहाँ पे चैलेंजिंग है, क्योंकि यहाँ पे चैलेंजिंग इसलिए हो जाता है क्योंकि जो वैल्यू सिस्टम से जो वे है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। आपको एमबीबीएस जो है वो जो स्ट्रक्चर है उस चीज़ को और दूसरे जो ट्रेड है उनमें बहुत सारा डिफरेंस होता है। तो ये जो है वो मेन पॉइंट है। लेकिन फिर भी जो है वहाँ पर भी ऐसे ही मिलता है। लेकिन एक जो एमबीबीएस का जो सीट होता है वो लिमिटेड है, लेकिन उसका जो है वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये आने वाले दिन में ऐसा नहीं हालत रहेगा, लेकिन अभी यही है। तो आई होप कि आप लोग जो है समझ पाए होंगे और डिसीजन आप कैसे स्टूडेंट हो, आप खुद डिसीजन लो, क्योंकि आपको चैलेंज पसंद है या आराम पसंद है। यदि आराम पसंद है तो फिर उधर जा सकते हो, पढ़ने में आराम नहीं बल्कि चैलेंजेस मीन्स एडवेंचरस हो, आप कुछ ऐसे जो है तहलका मचाने वाले हो तो इंजीनियरिंग में जाओ। यदि आराम से खाने वाले हो, पढ़ने वाले हो, मेडिकल। सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। तो यदि इस चैनल पे Asar Education पे नए हैं तो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कर सकते हो, या नहीं भी करोगे कोई बात नहीं, यदि आपके लिए बेनिफिशियल हुआ हो सो हमारा तो हो गया। तब मिलते हैं आगे आने वाले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।